स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पनवीर सर पर और वो भी डेफ फोर में क्यूंकि तिकुनमीती का exercise 8.4 जो चल रहा है उसका question नमर 5 का डेफ फोर है आज इसलिए डेफ फोर में स्वागत है और डेफ फोर में हम लोग पढ़ने वाले है question नमर 7 और 8 तो question नमर 7 देखिए गवाबू क्या कहता है कि sin ठीठा माइनस 2 sin q ठीठा बटा 2 cos q ठीठा माइनस cos ठीठा इसकल 2 लाना केतना है 10 ठीठा यह प्रूफ करना है यह भी question very very important है इस chapter को ही नाम देदीजी आप भी भी याई question क्या है यह भी भी आई question है यह भी very very important question है ना तो सबसे पहले इसमें हम चलेंगे किससे LHS के तरफ से चलेंगे आया जिस के तरफ से तो बनाना possible नहीं है कि यह कापी छोटा सा है भई इसको इतना बड़ा करना बहुत मुस्किल है ना चलिए तो हम लिख दिया है पहले ही sin theta minus two sin q ठीठा हम लिख लेंगे पहले note कर लेंगे कि LHS बराबर sin theta minus two sin q ठीठा बटा two cos q ठीठा minus cos ठीठा हमने यह नोट कर लिया अब इसमें क्या करेंगे भई ध्यान से देखिएगा हमको लाना है 10 में मतलब sin by cos तबी जाकर यह 10 होगा है यह one by cot होगा तबी जाकर क्या होगा 10 होगा यह sin by cos होगा तो लेकिन इसमें sin by cos आफानी से हो सकता है किसे हो सकता है तो दिखिए यह दिया है पहले sin-2 sin q ठिठा मतलब जो कम है, इधर एक हो साइन है इधर तीन हो साइन है कम कौन हुआ, कहईगा स्तर जी एक हो साइन पहले जो है, वही है तो उसी को common करेंगे, तो कर लेते है लिख लेजे यहाँ, साइन थिटा, हम इसको common कर रहा है तो कोश्ट दो लिखेंगे, तो यह तो टोटल निकल गया तो ऊस्थान पर क्या बचता है वन बचता है ये माइनस है तो हम माइनस लिखेंगे धु है तो में तो रहेगा ऑब dhp स्वाइन क्यों ठीठा साइन केतना रोगूरा था भाई देख लिजेए हैं जडिकाई ज़रा साइन ठीठा गुना साइन ठीठा गुना साइन ठीठा ये तीन बार गुना था ये इसका मतलब ये हुआ साइन गुना साइन में सुना अब ये गो तो निकल के चला गया है देख कॉमन में तो महुच गया दू गो तो ये मतलब क्या हुआ भरी तो side square theta को येगा ना कि sine square theta तो यहाँ हम लिख देंगे to side square theta cost बंद ऑजाएगा बट आने देखिए तो जरा सा बुएikte क्या इसमें भी कुछ common निकल रहा है तो आख सर जी इसमें भी कॉमन निकल रहा है वो भी क्या है वो निकलेगा तो उसको क्या कर देंगे भाई निकाल देंगे common तो निकाल लीजिए cost ठीठा को यहाँ निकाल लिए लीजिए है two तो बच जाएगा यहाँ ठीक यही वाला process यहाँ भी है cost q है तो यह हो जाएगा cost square ठीठा उसी के जैसा हो जाएगा तीन बार बुना था यहाँ निकल गया बच गया दूगो तो बच गया cost square ठीठा माइनस है यहाँ अब यह cost टोटल निकला यहाँ क्या बच्चा भाई यहाँ पर क्या बच्चा तो एक बच गया लेजिए अब sin by cost आ गया कितना अच्छा होता है इससे मरातक कड़ जाता sin by cost हम लिग देते time है ना तो होगा घबड़ा यह नहीं वही होगा जो आप सोच रहा है लेजिए यह जो है sin ठीठा है ना into one minus यह two है है ना अब यह sin square ठीठा है नीचे कितना अच्छा होता है यह cost square में sin square आ जाता यानि कि यह cost square या तो यह cost square है तो यह sin square का रूप में आ जाएगा तो कटेगा या यह cost square sin square का रूप लेजिए 2 है और sin square theta को हम लिख सकते हैं cos को रुप में 1 minus cos square theta है है ना ऐसे तो लिख सकते हैं जी सर बिलकुल लेख सकते हैं आप यही सोच रहा हो तो लेजिए हम लिख दिए नीचे क्या है cos theta है है ना into 2 cos square theta minus 1 अब इसको नहीं change करना है नहीं तो इसाइन में आ जाएगा हाई देखिए मतलब पलटते हो लटते हो इसी रहा जाएगा जैसे थे हो इसी रहा जाएगा एक यह को चैन्ज कीजिए ना भई next step में हम बढ़ेंगे अब देखिएगा sign ठीठा तो रहेगा ही तो लिखेंगे sign ठीठा यह कोस्ट है तो कोस्ट दे दिजिए one minus लिख दिए one minus अब यह जो है इसमें गुना तो करेंगे तो minus do पहले लगा हुआ है तो यह क्या होगा बदलेगा लेकिन ही minus do है आही पालस one है तो माइनस लिख दिए तो दू एक अम दू लिख दिये है आप देखिए यहाँ पर घरासा यह minus क्योंकि minus 2 से सभी में क्या हो जोड़ा है तो minus दू और ये माइनस होगा कि जाएगा तो कॉस स्कुआइर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा देखिए तो मैनस दू एक कम दू आप माइनस माइनस पालस तो जो है उसको लिख दिजे तो बटा में तो पहले से कॉस ता है है ने आई देखिए 2 cos square theta minus 1 लिखिए तो 2 cos square theta minus 1 जो था हमने वही लिख दिया है ना अब आगे देखिएगा कि लिख दिजिए sin theta into आई देखिए हई 1 और हई 2 इदू नों एक जाती का दिख रहा है है यहां तो एक में से 2 घटा सकते हैं ना तो एक मेंसे 2 घटा यहां माइनस 1 दिख दीजिए यहां माइनस 1 लिख सकते हैं ना लेजी लिख दिए अब पहले से क्या है 2 cos square theta एकदम प्रेम से लिखी है ना अब बाई 1 cos theta हो और नहीं तो आपको लग रहा है कि नहीं सरफ चेंज कर दीजिये अच्छा लगेगा तो चेंज कर दीजिये लेजिए साइन ठीठा इनटु पलोस वाला पहले लिख लिजिये तू कॉसब्स माइनस वंला बार मीा देज.? देखे कॉस ऊर ऐंटू टू, कॉस स्कॉयर त्हट्टा माइनवां तो महत गया क्या ? कोस स्कॉस कर सकते हैं आराम आराम से तो बहुंच गया क्या किसका फर्मूला होता है तो कहिए का सर्जेट 10ट टिपकर होता है that लिख दीजिए न 10 ठेठा अई लिजिए ये 10 ठेठा ही तो लाना था तो लिख दीजिए किसके बनाबर आ गया भई आर एच एस के बनाबर में इसलिए एल एच एस इसकल टू आर एच एस प्रूब्ड है ना वो गया चलिए अब हमारा next question है question number 8 question number 8 देखिएगा क्या कहता है कि sign a plus cos a का cos a का whole square plus cos a plus a का whole square is equal to 7 plus 10 square a plus cos square a ये भी question बहुत ही important है इसलिए हमने इसको भी लिख दिया भी वी आई लिए देखिये का इसमें हम लिए चलेंगे लिए और अगे बढ़ते हैं सईने मानते हैं और इसको बी मांते है तो a plus b का whole square भई देखिएगा आप पहिएगा कि सर जी आप तो बार बर कहते हैं कि या चेक है तो उसको हम सबसे पहले sine और cause में change करेंगे है ना तो आप यहां नहीं कर रहे हैं भी करेंगे लेकिन पहले यह a plus b के whole square में है इसको पहले तोड़ देते हैं ताकि थोड़ा और हलका हो जाएगा लेकिन बाद में इसको जरूर तोड़ेंगे हम sine या cause में change करेंगे चलिए a plus b का whole square पे है तोड़िए इसको a square यानि के sine square a हो जाएगा a square हो गया plus b square b square मतलब कौसेक a का whole square c o a c c कौसेक square a and a square plus b square पॉलस 2ab तो 2 into a क्या है भई तो sine a है है ना into b क्या है तो कौसेक a है तो 2 a b हमने इसको लिख दिया तोड़ दिया अब पॉलस है या तो पॉलस लिख दीजिए यहां कोई दिक्कात नहीं तो चलिए आगे बढ़ते हैं यह भी a plus b के whole square के रूप में है तो इसको भी आप क्या किजिएगा तो तो तोड़िए a plus b का whole square बराबर a square plus b square plus 2ab तो a square कौन है भी तो कॉस है तो कॉस square हो जाएगा a square a plus b square b कौन है तो सेक है तो इसको square कीजिए तो सेक square a square plus b square plus 2ab तो 2 into a क्या है तो कॉस है तो लिख दीजिए कॉस a into b b क्या है भाई तो सेक है तो हम सेक भी लिखे दिए सेक है तो क्या कि नहीं a square plus b square plus 2ab हो गया चली अब आगे बढ़िए जरा सा यहाँ पर इधर cos square आया है और इधर क्या है पहले से sin square है तो आप कुछ कहिएगा तो यहाँ सर जी यह sin square है और यह cos square है तो इसको आप एक जगा कर दीजिए लिजिए हम कर देते हैं लिख देते हैं sin square plus cos square यहीं ना आप कर दीए sin square plus cos square है ना अब पलस आप देखिएगा यहाँ पर यह जो है cos square है और पलस एक square है इसको भी यहाँ पर हम एक कर लेते हैं ना लिजिए कर देते हैं कौist इसक्वाइरे कोई बात नहीं आप एक के विर जो है यहाँ इसको चेंज कर सकते हैं कौist का फर्मूला लिख सकते हैं कौर कर रूप में होता है क्योंकि हम भो कौर कर रूप में लाना है देखिए तो यहाँłącz को स्कौर का poleis को का कौर का है ना इसका फर्मूला हम लिख दिये अब ध्यान दीजिए यहां पर यह तू गुना साइन इंटू कौसे के है अब देखिए पॉलास तू इंटू इंटू साइन ठीठा इंटू कौसे ठीठा का भैलू 1 होता है और नहीं तो आप चंज कीजिएगा साइन इंटू है कौसे के फर्मूला वन बाई साइन के रूप में जेंच कर सकते है न और नहीं तो डायरेक इसके भैलू 1 लिख सकते है अब पॉलास है कोस तू आप यहां लेके आ गए है अई देखिए ब्सकस्के स्क्राइर है क्या है भई से का formula भी तो जानते है 10 के रूप में होता है One plus 10 square a क्योंकि ten हमको लाना भी है ना लिख सकते है तो इसे का formula ये वाला का One plus 10 square a है ना यहाँ पर ऐसे और ये लिख सकते हैं पॉलास 2 into cos A into sec का फर्मूला होता है 1 by cos A या cos into sec का फर्मूला होता है भैलू होता है 1 ये अतना हमने कर दिया कोई दिक्कत नहीं चलिए अब इतना करने के बाद अब आप कहिएगा हमारे कॉपी में तो जगा नहीं है तो कोई बात नहीं एक बार इसको लिख लीजिएगा इसको भी एक बार लिख लीजिएगा हो जायागा अना देखिए ये वाला कर जायागा फिर उसके बाद से ये वाला कर जायागा अना अब लीजिए ये sin square plus cos square का भैलू क्या होता है इतना का इतना का भैलू 1 होता है तो 1 लिख दीजिए अब पॉलस हई पॉलस लिख दीजिए यहाँ पर यहाँ पर 1 है यहाँ तो 1 लिख दीजिए 1 पॉलस 1 हो गया अब पॉलस हई क्या है कॉट स्कॉएर है तो पॉलस कॉट स्कॉएर रिख दीजिए है ना अपलस है देखिए तो है कट गया तो इस बच गया तू अपलस है देखिए यहाँ पर 1 है तो 1 लिख दिजिए अपलस है क्या है 10 एसको वाईरे है ना अपलस यहाँ देखिएगा 2 तो 2 लिख दिए हम टोटल जोड़िये दासा 2, 1, 3, 2, 5 10 square पहले है तो 10 square पहले लिख दीजिए अब पॉलास बाद में है कॉट square तो कॉट square लिख दीजिए आज यहीं कि नहीं 7 plus 10 square plus cot square यहीं तो लाना था इसकल टू आर है एचेस पुरूड है ना यहीं भी लाना था हमको इसको आप ऐसे भी बना सकते थे अब देखिए यहाँ पर दना सा खुड़ा सा step बढ़ जायागा यह कैसे कि sin square plus cot square तो हम लिख लिए अब पॉलास है देखिए कॉसे के स्कुवाइरे लिख दीजिए पहले पॉसे के स्कुवाइरे अब पॉलास से के स्कुवाइरे को भी लेके आ जाए यहाँ पर से के स्कुवाइरे हमने इसको भी लेके आ गया हई देखिए पॉलास टू इतना का है टू इन्टू साइन इन्टू कॉसे का भेलू होता है क्या one होता है, यहाँ पे आप लिखिए जरा सा यहाँ पे भी नहीं समझ में आ रहा है तो तो two a sine a into cosec a, हमने इसको भी note कर लिया अप पलस, यह वाला एक मुच किया इधर two cosec into sec a, है ना, इतना हमने लिख दिया अई देखिए, इतना का भी लू क्या हो जाएगा भाई, तो one हो जाएगा तीक, अब पलस इसको हम लिखते हैं पहले cosec square a का फर्मूला लिख लेते हैं, चंज कर लेते हैं वो क्या, तो one plus pot square a इतना का लिख दिया, पलस अब इसका लिखिए, sec square a का one plus ten square a, हो गया अब देखिए, पलस two, two गुना, sine into cosec के बराबर होता है, one तो one लिख दिजिए, पलस हई देखिए, two into cos a into sec मतब, cos ठीठा into sec ठीठा इस कर्टू क्या होता है, one होता है है ना, अब लिजिए, देखिए तो दरासा, इधार क्या हो गया एक और एक मिलकर, two हो गया, तो two अब पलस, pot square a, अब देखिएगा है दू छोड़िए एक, एक, दू और एक ten, है ना, हो गया कि नहीं, तीन, अब लिख दिजिए पलस, अब लिख दिजिए यहाँ पर, ten, square हो गया, अब तोटल जोड़िए तो दरासा, तीन, दू, पांच, दू, साथ, हो गया, अब पलस, ten पहले कर रहा है, तो ten इसको लिख लिजिए आप, square a, अब पलस, square a, यह भी तो आ गया, RHS के बराबर में, यह थोड़ा सा हम, step इसमें क्या किये, बढ़ा दिये, थोड़ा सा step इक बढ़ दिया इसमें, आया तो वही, LHS बराबर RHS, इसलिए लिखेंगे इसमें भी, LHS is equal to RHS prove, आपको जिस तरह से भी आसानी हो, उस तरह से बनाईएगा, बस समझ में आना चाहिए, अगर यह वीडियो आपको अच्छ किसन मिल जाए, और प्यारा से एक लाइक करते हुए कॉमेंट करिए, चलिए अब हम मिलते हैं, इस exercise के, यानि 8.4 के, आखेरी day, day 5 में हम लोग मिलेंगे, अब उसमें बाकी 2 question करने वाले हैं